हेलो एवरीवन, देखिए नेक्स्ट टॉपिक करते हैं Modulus of Elasticity. देखो इससे पहले हमने हुक्स लॉ पढ़ा था। हुक्स लॉ क्या कहता था? Stress is directly proportional to strain. और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटा के हमने क्या किया था, यहाँ पर कांस्टेंट लगाया था। और जो कांस्टेंट था यहाँ पर उसको हमने क्या बोला था, Modulus of Elasticity, या फिर क्या बोला था हमने, कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी। ठीक है, जैसे आपको याद हो अगर यहाँ पर कांस्टेंट और is equal to में क्या आ गया था, ये स्ट्रेस के नीचे स्ट्रेन आ गया था। कांस्टेंट को हमने लिखा क्या, modulus of elasticity, that is a coefficient of elasticity E. ठीक है, और स्ट्रेस को हमने सिग्मा से डिनोट किया और स्ट्रेन को हमने एप्सिलॉन से लिखा। क्लियर है इतनी बात, बताओ कोई दिक्कत? ठीक है, अब देखो यहाँ पर आपको सारी बात समझ में आई गई थी। तो Modulus of Elasticity की जो डेफिनेशन है वो क्या बनेगी, it is defined as the ratio of stress to the strain. तो यही लिख रखा है, it is defined as the ratio of stress to the strain within the elastic limit. Within the elastic limit की बात क्यों की है हमने, क्योंकि हुक्स लॉ जो एप्लीकेबल था वो सिर्फ किसमें था, इलास्टिक लिमिट में ही था, कि जो स्ट्रेस और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके था, स्ट्रेन, कब, जब इलास्टिक लिमिट थी। ठीक है, ये चीज़ आपको पता है इलास्टिक लिमिट क्या है, कि जब आप क्या कर रहे हो, कोई भी आपके पास मटेरियल है, ठीक है, उसमें आपने मैक्सिमम स्ट्रेस दिया और बॉडी क्या कर रही है, रिगेन कर रही है अपनी ओरिजिनल साइज और शेप। क्लियर है, that is a elastic limit. अगर आप स्ट्रेस इतना दे दो, यानी कि डिफॉर्मिंग फोर्स दोगे तभी स्ट्रेस आएगा, ये चीज़ आपको पता है। ठीक है, तो जब आप स्ट्रेस अगर बहुत ज़्यादा दे दोगे या फिर डिफॉर्मिंग फोर्स बहुत ज़्यादा लगा दोगे कि वो अपनी जो है ओरिजिनल शेप और साइज में ना आए, तो यानी कि वो क्या है, अब इलास्टिक लिमिट से बाहर है। ठीक है, इलास्टिक लिमिट नहीं है उसकी। क्लियर है इतनी बात? ठीक, तो ये चीज़ है यहाँ पर। ठीक, तो Modulus of Elasticity हमें पता चल गया क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन में स्ट्रेन, या फिर ये क्या है, कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी। क्लियर है, लेकिन हम यहाँ पर Modulus of Elasticity बोलेंगे, तो ई से हम इसको लिखते हैं, क्लियर, और स्ट्रेस को हम लिखते हैं सिग्मा से और स्ट्रेन को हम लिखते हैं एप्सिलॉन से। क्लियर है इतनी बात समझ में आ गया Modulus of Elasticity. तो यहाँ से इसके अब एसआई unit अगर हम देखें वो क्या होंगे, एसआई Units are क्या होंगे बताओ, सिग्मा यानी कि स्ट्रेस। स्ट्रेस क्या होता है अगर आपको पता है, स्ट्रेस होता है फोर्स अपॉन में एरिया होता है। ठीक है, और स्ट्रेन के कोई आपके पास Units नहीं होते, because strain क्या होता है, स्ट्रेन भी जैसे हमारे पास थ्री टाइप्स के थे ना, अगर लेंथ वाला करते हैं हम लॉन्गिट्यूडिनल, तो यानी कि चेंज इन लेंथ अपॉन में ओरिजिनल लेंथ। तो लाइक क्वांटिटीज़ हैं, लाइक क्वांटिटीज़ हैं तो यानी कि इसका भी unit मीटर होगा, इसका भी मीटर होगा, तो ये तो कटी जाएंगे, तो कोई unit नहीं बनता यहाँ पर। ठीक है, लेकिन हम बात करेंगे स्ट्रेस की, तो स्ट्रेस के तो बनते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो ये क्या बनते हैं हमारे पास, न्यूटन फोर्स के होते हैं, और एरिया का क्या होता है, मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या आएगा हमारे पास, SI units are newton per metre square और न्यूटन मीटर इनवर्स स्क्वायर, ये भी आप लिख सकते हो। ठीक है, एसआई unit. ठीक है, अब इसमें हमने डायरेक्ट ये क्यों लिख दिया, because यहाँ स्ट्रेन के तो कोई Units नहीं है, सिर्फ स्ट्रेस के ही बनते हैं। तो जो स्ट्रेस के Units हैं वही आपके किसके Units बनते हैं, Modulus of Elasticity के बनते हैं। ये भी चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रहनी चाहिए। क्लियर है इतनी बात, बताओ कोई दिक्कत इसमें? ठीक है, अब डायमेंशंस की बात करेंगे तो ऑब्वियस ही बात है, अगर स्ट्रेन के Units कुछ नहीं है तो डायमेंशंस भी कुछ नहीं होंगी। ठीक है, तो यानी कि स्ट्रेस वाली ही आएंगी सिर्फ डायमेंशंस। तो यहाँ पर देख लो, आपको ये सब करवाया भी हुआ है मैंने जब स्ट्रेस के बारे में बताया था। ठीक है, तो फोर्स के क्या होंगे आपके पास, अगर हम डायमेंशंस की बात करें तो मास इंटू एक्सेलरेशन होता है ना फोर्स, तो M L T minus two, ये सब आपको पता है, ठीक है। और एरिया के क्या होंगे, मीटर स्क्वायर होते हैं ना Units, तो ये यानी कि लेंथ से रिलेटेड है तो एल स्क्वायर, ठीक है। तो ऊपर जाएगा जब एल टू तो माइनस टू हो जाएगा, तो यहाँ वन पहले से है, माइनस टू करेंगे तो माइनस वन, तो क्या बनता है हमारे पास एम एल माइनस वन और ये टी माइनस टू। बताओ कोई दिक्कत इसमें, ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं dimensions are M L minus one T minus two. बताओ कोई दिक्कत है इसमें तो बताओ, इतनी बात आई समझ में, ठीक है। अब Modulus of Elasticity, ये तो चीज़ हमें पता चल गई कि Modulus of Elasticity के जो Units और डायमेंशंस हैं वो सेम कौन से होते हैं, जो स्ट्रेस के होते हैं, because formula तो स्ट्रेस अपॉन में स्ट्रेन है, बट स्ट्रेन का तो ना कोई डायमेंशन होते हैं और ना ही कोई Units होते हैं। लेकिन Modulus of Elasticity भी अब कितने हैं, थ्री टाइप्स की है। क्यों है थ्री टाइप्स की? Because जब आप Modulus of Elasticity लिखोगे स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, तो स्ट्रेस भी तीन टाइप का था, कौन सा था, जैसे लॉन्गिट्यूडिनल, वॉल्यूमेट्रिक और कौन सा था, शेयरिंग या फिर हम टेजेंशियल स्ट्रेस बोलते थे जिसको, ठीक है। स्ट्रेन में, स्ट्रेन में भी आपके पास लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन और कौन सा था, शेयरिंग स्ट्रेन, ठीक है। तो यानी कि तीन टाइप के स्ट्रेस हैं, तीन टाइप के स्ट्रेन है, तो ऑब्वियसली तीन टाइप के ही Modulus of Elasticity भी होंगे, ठीक है। वो देखते हैं हम नेक्स्ट पेज पर। देखिए जी, यहाँ पर लिखा हुआ हमने types of modulus of elasticity, it is of three types. देखो जैसे मैंने आपको बताया था स्ट्रेस और स्ट्रेन भी तीन टाइप के होते हैं, ठीक है। अभी आप कहोगे सर स्ट्रेस में तो हमारा नॉर्मल भी आया था, स्ट्रेस नॉर्मल में आगे लॉन्गिट्यूडिनल और वॉल्यूमेट्रिक थे, ठीक है। तो देखो बात सही है बात, ठीक है, लेकिन हमने यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल ले लेना है और उसका वॉल्यूमेट्रिक ले लेना, वो नॉर्मल स्ट्रेस में आते हैं, वो बात सही है, ठीक है। और तीसरा कौन सा था वहाँ पर आपके पास, शेयरिंग स्ट्रेस था या फिर टेजेंशियल स्ट्रेस था, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं स्ट्रेन की, तो वहाँ पर भी इसी तरीके से लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन था जिसमें हम लेंथ की चेंज होने की बात करते थे, और अगर आपको याद हो जो स्ट्रेन था हमारा वॉल्यूमेट्रिक, वहाँ हम वॉल्यूम के चेंज होने की बात करते थे, और जब हम बात करते थे शेयरिंग स्ट्रेन की तो वहाँ पर हम शेप की चेंज होने की बात करते थे, ठीक है। तो उसी तरीके से फिर हमारे पास तीन टाइप के Modulus of Elasticity आ गए। Young's modulus of elasticity, capital Y से इसको हम डिनोट करते हैं, ठीक है। यंग्स Modulus of Elasticity ये किसके लिए होता है, लेंथ के लिए होता है, याद रखना है आपने, लेंथ के लिए होगा। बल्क Modulus of Elasticity क्या है हमारे पास, वॉल्यूम के लिए होगा, किसके लिए होगा, वॉल्यूम के लिए, और ये हमने कैपिटल बी से डिनोट किया। थर्ड आता है हमारे पास shear Modulus of Elasticity, से हम कैपिटल जी से डिनोट करते हैं, ठीक है, और ये किसके लिए होता है हमारे पास, शेप चेंज के लिए होता है। क्लियर है इतनी बात, ये चीज़ें आपको पता है, क्लियर, ठीक है। और shear Modulus of Elasticity को हम मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी भी बोलते हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखना, क्लियर। अब इनको डिटेल में पढ़ते हैं। देखो बात करते हैं पहले की यंग्स Modulus of Elasticity की। तो देखो हमें नॉर्मली जो Modulus of Elasticity है उसका फॉर्मूला पता है क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन में स्ट्रेन होता है, ये होता है, ठीक है। तो अगर हम यंग्स Modulus of Elasticity की बात करें, मैंने आपको पहले बता दिया ये लेंथ से रिलेटेड है, ठीक है।
तो अगर यहाँ हम लेंथ की बात करें तो यानी कि इसमें जो स्ट्रेस होगा वो कौन सा होगा, लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेस आ जाएगा, और स्ट्रेन कौन सा होगा, लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन आ जाएगा। क्लियर है इतनी बात। कई जगह आपको बुक्स वगैरह में यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेस की जगह ना नॉर्मल स्ट्रेस भी लिखा हुआ मिल सकता है, ठीक है। तो कंफ्यूज ना होना, because longitudinal stress भी क्या है, नॉर्मल स्ट्रेस ही तो है। अगर आपको याद हो जब मैंने आपको कहा था कि जैसे मान लीजिए ये है आपके पास, ठीक है, आपने इधर डिफॉर्मिंग फोर्स दी इसको इस तरीके से मान लीजिए, ठीक है, डिफॉर्मिंग फोर्स इस तरीके से दी, या मैं इसकी ना डायरेक्शन चेंज करता हूँ, ये वाली दी हमने डिफॉर्मिंग फोर्स, इसको स्ट्रेच किया, ठीक है, तो यहाँ डिफॉर्मिंग फोर्स लगी और इसके बदले में कौन सी फोर्स लगती है, अपोजिट में रिस्टोरिंग फोर्स लगती है, जो कि हम बोलते हैं स्ट्रेस वाली फोर्स कौन सी होती है, ये इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्स होती है। बिकॉज स्ट्रेस भी तो क्या होता है, फोर्स अपॉन में एरिया, तो एरिया तो ये क्रॉस सेक्शनल वाला आता है, और जो फोर्स है वो कौन सी आएगी, रिस्टोरिंग फोर्स आएगी। वो अलग बात है कि ये रिस्टोरिंग फोर्स और बाहर वाली अप्लाइड फोर्स या डिफॉर्मिंग फोर्स इक्वल होती है, ठीक है। देखो ये सब चीज़ें हैं ना जो आपको डिटेल में अगर देखनी है तो पिछले लेक्चर देख लो, ठीक है। फिर भी मैं आपको यहाँ क्लियर कर ही रहा हूँ, लेकिन फिर भी लंबी वीडियो हो जाती है अगर पिछली बात बार बार बताएं तो पिछला देख लोगे तो बहुत अच्छी बात होगी, ठीक है। ये चीज़ समझ में आई आपके, ठीक। अब मैं जो आपको यहाँ पर कह रहा था कि जो ये लॉन्गिट्यूडिनल की बात होती है, इसमें हमने नॉर्मल की बात क्यों करी, क्योंकि देखो ना ये यहाँ पर फोर्स कैसी लगाई है आपने, नॉर्मल डिफॉर्मिंग फोर्स लगाई। अगर इस पार्ट की बात करें, अगर इसमें हम इस तरीके से देखें, देखो जैसे मैं आपको ऐसा बना देता हूँ जो कि यहाँ पर बुक में भी बनाया हुआ है ना, ठीक है, वैसा ही बना देता हूँ यहाँ पर, ये देखो, ठीक है, ये हमने किसी पार्ट से ऐसे यहाँ पर एक तरह से आप कह दो कि लगाया हुआ है किसी पार्ट से, ठीक है, चिपका हुआ है बहुत अच्छे तरीके से ये, ठीक है। इस पे क्या हुआ है, अब जब हमने इसको फोर्स लगाई तो इसकी लेंथ क्या हो गई, थोड़ी इंक्रीज़ हो गई, ठीक है, तो ये इस तरफ आ गया, ठीक है, मतलब हमने फोर्स लगाई इस तरफ डिफॉर्मिंग फोर्स, वो अलग बात है कि यहाँ से भी इसकी रिस्टोरिंग फोर्स भी लगेगी, ठीक है। अब आप कहोगे यहाँ तो दोनों तरफ लगी थी, यहाँ क्यों नहीं लगी, यहाँ भी तो लग रही है। अब ये चीज़ क्या होगी, यहाँ से चिपका दी ना इसको, तो अगर चिपका दिया तो ये इधर से तो स्ट्रेच हो रहा है, अब इधर से क्या होगा, ये ऊपर की तरफ तो बढ़ने से रहा, लेकिन आपको पता है ना यहाँ अगर ये चीज़ इससे चिपकी हुई है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर एक फोर्स लग रही है ना जो इसको पकड़ के रखी हुई है, समझ रहे हो, ये वाली। और इसकी भी रिस्टोरिंग फोर्स क्या है, इस साइड यहाँ भी जनरेट होगी एक रिस्टोरिंग फोर्स, ठीक है। वो अलग बात है, यहाँ पता नहीं चल रहा कुछ भी, यहाँ पता चल रहा है, ठीक है। तो ये बुक्स में इस तरीके से होता है, तो ये मत समझना एक साइड फोर्स क्यों नहीं लगी, वहाँ भी लगी रही है, ऑब्वियस सी बात है ये, ठीक है। तो मतलब क्या है कि यहाँ पर ये थी आपके पास लेंथ एल, और ये जो इंक्रीज़ हुई है ये हुई है डेल्टा एल, इतनी इंक्रीज़ हुई, क्लियर है। तो यहाँ पर भी आपको ये चीज़ समझ में आ रही है कि ये जो फोर्स है कैसी है, नॉर्मल लग रही है, समझ रहे हो, चाहे अंदर वाली मान लो चाहे बाहर वाली, डिफॉर्मिंग फोर्स को लेके चलो मेन, ये क्या है, नॉर्मल लग रही है, ये भी नॉर्मल ही लगती है। तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस की जगह कहीं जगह नॉर्मल लिखा हुआ है तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना, वो यही है। तो लॉन्गिट्यूडिनल में भी हमारे पास जो है कंप्रेसिव भी हो सकता है और टेंसाइल स्ट्रेस भी हो सकता है। ये आपको पता है, जिसमें लेंथ कम हो रही होती है वो कंप्रेसिव स्ट्रेस होता है, और जिसमें लेंथ इंक्रीज हो रही होती है वो कौन सा होता है हमारा टेंसाइल स्ट्रेस होता है। ये सब आपको पता है, ठीक है। अब देखो मेन कहानी पे आते हैं इसकी। देखो लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेस जो है हमारे पास यहाँ पर अगर हम देखें तो अगर मैं यहाँ लिखता हूँ इसको, लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेस ये क्या होता है आपके पास, जल्दी से बताओ। फोर्स अपॉन में एरिया होता है, ठीक है। और एरिया भी इसके अंदर कौन सा चलेगा, ये वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया चलेगा, ठीक है, जो कि होता है हमारे पास पाई आर स्क्वायर, because ये सर्कल है, यही क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है, ठीक है। क्लियर है, समझ पा रहे होंगे बात को। वह तो एक सिलेंड्रिकल शेप है तो पूरे सिलेंडर का एरिया की बात नहीं हो रही यहाँ पर, ठीक है। क्रॉस सेक्शनल एरिया जहाँ पर पर्टिकुलर लग रही है चीज़, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको समझाया भी था, जैसे मान लो ये एक सिलेंडर है, ठीक है, तो इस पर पर्टिकुलर लग रही है जो, ठीक है, ऐसे बाहर की तरफ लग रही है चाहे अंदर की तरफ, ये क्या है हमारा क्रॉस सेक्शनल एरिया, ये वाला इतना पार्ट। तो अभी तो ये सर्कल की शेप में नहीं है, लेकिन पूरा सिलेंड्रिकल अगर होगा तो ये सर्कुलर शेप होगी। क्लियर है, समझ में आ गया होगा, ठीक है। बात करते हैं हम लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन की। तो लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन क्या होता है, यहाँ पर आपके पास change in length that is a delta L, और ओरिजिनल लेंथ कितनी है हमारे पास, एल है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर पुट करेंगे अब हम अगर वाई में, यानी कि हमारा जो यंग Modulus of Elasticity है, तो देखो क्या होगा, यहाँ पर किया हमने ये एफ बाई ए, ठीक है, और अपॉन में स्ट्रेन की जगह क्या लिख देंगे हम, डेल्टा एल बाई एल। इसको फर्दर हम लिखेंगे तो एफ बाई ए इंटू में ये चीज़ ऊपर चल जाएगी और ये डेल्टा एल यहाँ आ जाएगा, ये सब आपको पता भी है। क्लियर है, बताओ, ठीक है। अब ए में मैंने यहाँ पर पाई आर स्क्वायर किया था ना, तो ये हम यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख दूँ अगर y is equal to में एफ अपॉन में ए, ए की जगह सॉरी क्या लिख दो अब, पाई आर स्क्वायर लिख दो, ठीक है। और ये क्या है हमारे पास, एल अपॉन में डेल्टा एल। क्लियर है, तो ये हमारे पास यंग मॉडुलस का फॉर्मूला आ गया। क्लियर है इतनी बात, बताओ कोई दिक्कत इसमें आया समझ में? ठीक है, सिंपल है, तो ये आप पढ़ भी लो यहाँ पर। It is defined as the ratio of longitudinal stress to the longitudinal strain. जैसे Modulus of Elasticity सिंपल क्या था हमारे पास, defined as the ratio of stress to the strain. तो यहाँ पर यंग्स मॉडुलस आ गया, तो वो लेंथ की कहानी है, तो यानी कि लेंथ किस में चलती है, लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेस में और लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन, ठीक है। क्लियर है इतनी बात, ये तो पता है ना आपको, लेंथ इंक्रीज होती है कौन सा, लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेस की वजह से इंक्रीज या डिक्रीज, ठीक है। और लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन क्या है, वहाँ लेंथ की ही डायमेंशंस चेंज हो रही है, ये मतलब है, ठीक है। मतलब ये तो आपको पता ना, स्ट्रेस की वजह से तो स्ट्रेन होता है। आपने ये स्ट्रेस किया यहाँ पर, ठीक है, स्ट्रेस मतलब क्या, आपने एफ बाहर लगाया तो अंदर क्या हुआ, स्ट्रेस लगा। अब उसकी वजह से क्या होगा इस केस में, जल्दी से बताओ, स्ट्रेच होगा, ठीक है ना। स्ट्रेच हुआ क्योंकि डिफॉर्मिंग फोर्स बाहर की तरफ लग रही है, स्ट्रेच हुआ स्ट्रेस की वजह से तो लेंथ इंक्रीज हुई, यानी कि स्ट्रेस की वजह से क्या हुआ, स्ट्रेन हुआ। समझ रहे हो ना इतनी बात, ठीक है ना। फोर्स दी मतलब क्या है, स्ट्रेस दिया पर्टिकुलर एरिया पे, ठीक है। और स्ट्रेन मतलब क्या हुआ, चेंज हुआ लेंथ में, वो मतलब है, ठीक है। तो स्ट्रेस की वजह से स्ट्रेन हुआ, ठीक। तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस की वजह से लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन हुआ, वो क्या है हमारा Young's modulus of elasticity. SI unit वही है सिंपल इसके, देखो स्ट्रेस टू द स्ट्रेन है, स्ट्रेन के तो कोई डायमेंशंस नहीं होते ना Units हैं इसके, ठीक है। तो स्ट्रेस के हमें पता है अभी जब मैंने अभी बताया आपको, ठीक है। तो वो क्या थे आपके पास, फोर्स अपॉन में एरिया होता है ना, तो ये इसके Units होते हैं न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और न्यूटन मीटर इनवर्स स्क्वायर, ठीक है। अब अगर आप सी जी एस में करोगे तो आपको पता है न्यूटन का क्या हो जाता है, डाइन हो जाता है, मीटर का क्या हो जाता है, सेंटीमीटर हो जाता है, ये पता है आपको, ठीक है। क्लियर है।
डायमेंशंस की बात करेंगे तो ये मैंने अभी पीछे आपको बताया ही है, सेम वही रहेगी, M L minus one T minus two, because ये किसकी है आपके पास, स्ट्रेन की, स्ट्रेस की है, क्लियर है। और Modulus of Elasticity की मैंने आपको बताए थे Units और डायमेंशन सेम कैसे होते हैं, स्ट्रेस के। तो ऐसे यंग मॉडुलस है, चाहे बल्क मॉडुलस है, चाहे शीयर मॉडुलस है, सब क्या है, Modulus of Elasticity के ही पार्ट है। तो इन सब के भी जो Units और डायमेंशन रहेंगे वो कौन से रहेंगे, स्ट्रेस वाले ही रहेंगे, because strain का तो कोई Units और डायमेंशन होते नहीं है, ठीक है। मेन बात पे आते हैं अब, देखो जरा नोट करने की क्या बात है। कहता है जो यंग मॉडुलस है ना is involve in solid only, ठीक है। अब देखो ऑब्वियसली बात है, सॉलिड में ही क्यों है यंग मॉडुलस, क्योंकि हमने लेंथ की बात की इसमें, ठीक है। अब अगर लेंथ की बात करें तो वाटर है या गैस है उसमें तो लेंथ इंक्रीज होने से रही, ठीक है ना, सॉलिड्स में ही होगी लेंथ की बात, ठीक। अब सेकंड क्या है important पॉइंट है, क्या है, greater the value of Young's modulus of the material and larger its elasticity. देखो यंग मॉडुलस क्या है, जिसका ज़्यादा है उसकी इलास्टिसिटी क्या है, ज़्यादा है, समझ रहे हो। मतलब यंग मॉडुलस की वैल्यू अगर ज़्यादा है तो आप क्या कह दोगे, उसकी इलास्टिसिटी ज़्यादा है। अब जैसे एग्जाम्पल लें हम अगर किसकी, मैंने कहा था स्टील में और रबड़ का, चलो ऐसे बात करते हैं, ठीक है। पहले मैंने बताया था ना आपको स्टील में ज़्यादा इलास्टिसिटी है एज़ कंपेयर टू रबड़। सोचने में ऐसा लगता है नहीं यार रबड़ तो ज़्यादा इलास्टिक है, ऐसे खिंच जाती है फिर अपनी शेप ले लेती है, ठीक है। लेकिन मैंने आपको एक और डेफिनेशन बताई थी ना वहाँ इलास्टिसिटी की, कि मेन क्या है कि इलास्टिसिटी क्या है कि अगर अपोजिशन कर रहा है मटेरियल अपनी ओरिजिनल शेप और साइज में रहने के लिए, यानी कि अपोजिशन कर रहा है अपनी चेंज इन शेप और साइज़ का, तो वो क्या है, ज़्यादा इलास्टिक है। तो रबड़ तो ऐसे खींची जाती है आराम से, ठीक है, वो अलग बात है वो रिगेन कर लेती है, इलास्टिक तो वो भी है, लेकिन मोर इलास्टिक क्या है, स्टील है, because वो तो बहुत ही मतलब हमें दिखता नहीं है। जैसे मान लो ये स्टील है इस तरीके से, बहुत ही हम इसको ऐसे कर रहे हैं इस तरीके से स्ट्रेच, लेकिन वो हमें दिख नहीं रहे अंदर मॉलिक्यूल्स उसके या एटम्स जो हैं इस तरह डिस, डिस्प्लेस होते हुए इतने नहीं दिख रहे। लेकिन अगर हम माइक्रोस्कोपिक उससे देखें कि भाई ज़्यादा फोर्स लगाई तो हल्के बहुत चेंज हो रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको उसमें कोई चेंज नहीं नजर आता, because आप जैसे ही रिफॉर्मिंग फोर्स हटाते हो फिर वो वैसी ही शेप ले लेता है अपनी, यानी कि हमें तो दिख ही रहा है वैसी शेप में ही है, तो यानी कि अपोजिशन उसमें ज़्यादा है तो वो ज़्यादा इलास्टिक है। ये चीज़ मैंने बहुत क्लियर कट आपको बताई हुई है। तो यहाँ भी वही बात है कि अगर यंग मॉडुलस ज़्यादा है किसी का तो उसमें इलास्टिसिटी ज़्यादा है, ठीक है। जैसे हम इसमें बात करें कि स्टील की ज़्यादा इलास्टिक है एज़ कंपेयर टू कॉपर और एल्युमिनियम, समझ रहे हो, क्योंकि अगर इसमें हम बात करें स्टील की तो मैं इसका भी आपको बताता हूँ डाटा की क्या है, ठीक है। सबसे पहले इस बात को समझो कि यंग मॉडुलस ज़्यादा तो वो इलास्टिक कैसे है ज़्यादा, ठीक है। देखो अभी हमें यहाँ पता चला स्ट्रेस अपॉन में स्ट्रेन है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस अपॉन में लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, ठीक है। स्ट्रेस की वजह से ही स्ट्रेन होता है, ये तो आपको पता है, ठीक है। जैसे मान लो इसमें मैं आपको बताऊं कि स्ट्रेस हुआ, दो मटेरियल लिए मैंने, मान लो एक लिया मैंने स्टील और एक मैंने मान लो एक रबड़ ले ली इस तरीके से, ठीक है। इन पे जो स्ट्रेस लगा वो मान लो फाइव का लगा, ठीक है। और जो स्ट्रेन हुआ यानी कि चेंज इन लेंथ, अब आपको पता है स्टील में तो आप फोर्स लगा रहे हो तो उसमें कम चेंज होगा, ठीक है ना। फोर्स मैंने मान लो दोनों पे सेम लगाई, ये स्टील है और ये क्या है रबड़ है, दोनों पे सेम फोर्स लगाई फाइव फाइव की, ठीक है। ये यहाँ भी फाइव और इसकी भी फाइव, ठीक है।
लेकिन ऑब्वियस सी बात है स्ट्रेन किस में ज़्यादा होगा, मतलब चेंज इन लेंथ किस में ज़्यादा होगी, स्टील में तो कम होगी। जैसे मान लो इसमें मैंने कहा टू का हुआ और इसमें रबड़ में तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, उतनी फोर्स में मान लो इसका फोर हुआ। ये सिर्फ समझने का है, समझ रहे हो, समझ रहे हो ये बात, ठीक है। अब देखो जरा यंग मॉडुलस किस में ज़्यादा आने वाला है, देखो टू टू ज़ा फोर एंड टू फाइव ज़ा टेन, टू पॉइंट फाइव आ रहा है इधर। और यहाँ क्या आएगा, फोर वन ज़ा फोर पॉइंट लगेगा, फोर टू ज़ा एट एंड फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। देखो इसमें वन पॉइंट टू फाइव आ रहा है, समझ रहे हो, मतलब ऑब्वियस बात है नीचे वैल्यू कम है अगर तो answer ज़्यादा ही आने वाला है, नीचे वैल्यू ज़्यादा है तो answer कम आएगा, ये तो आपको पता है डिवीजन का रूल है, ठीक है। मेन यहाँ से बात जो मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको कि मुझे ये पता चल रहा है कि स्ट्रेन जो है कम किस में होगा, स्टील जैसी बॉडीज़ में होगा, समझ रहे हो इतनी बात, ठीक है। अब मैं यहाँ पर कॉपर और एल्यूमिनियम का क्यों नहीं एग्जांपल लिया, क्योंकि रबड़ से आपको ज़्यादा ईजिली समझ में आएगी ये बात, ठीक है। तो आपको पता है रबड़ में स्ट्रेन तो ज़्यादा हो जाएगा, तो स्ट्रेन अगर यहाँ ज़्यादा हो गया तो ये तो मुझे पता ही है कि रबड़ कम इलास्टिक है, स्टील ज़्यादा इलास्टिक है, तो वो चीज़ यहाँ से भी फुलफिल होनी चाहिए ना। स्ट्रेन क्या है, ज़्यादा, तो ज़्यादा वैल्यू कम वैल्यू देगा यहाँ पर। स्ट्रेन कम है, स्ट्रेन किस में कम हो रहा है, स्टील में, उसमें लेंथ कम इंक्रीज होती है, ठीक है, एज कम्पेयर टू रबड़ की अगर हम बात करें, ठीक है। तो यहाँ पर यंग मॉडुलस क्या आएगी, वैल्यू ज़्यादा आएगी, तो यंग मॉडुलस जिसका ज़्यादा वो ज़्यादा इलास्टिक, क्लियर है। और एक तरह से ये समझ सकते हो आप कि जो जितना ज़्यादा रिजिड होगा ना, ठीक है, परफेक्टली रिजिड की तो नहीं बात करें, जितना ज़्यादा रिजिड होगा उसका क्या होगा, यंग मॉडुलस ज़्यादा होगा, बिकॉज वो ज़्यादा इलास्टिक होगा, बिकॉज वो तो डिस्प्लेस ही नहीं होगा, अपोजिशन ज़्यादा रहेगी उसमें अपनी चेंज इन शेप को करने के लिए। क्लियर है इतनी बात, समझ रहे हो? तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी आपके कि greater the value of Young's modulus of the material larger its elasticity. So steel जो होता है मोर इलास्टिक है देन कॉपर एंड एल्यूमिनियम। क्यों? क्योंकि स्टील का यंग मॉडुलस ज़्यादा है एज कंपेयर टू कॉपर और एल्यूमिनियम। देखो इसका ना मैं आपको डाटा भी दिखा देता हूँ, ये है आपके पास, देखो यहाँ से अगर आप देखो टेन की पावर नाइन में चल रहा है ये, ठीक है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर तो आपको पता ही है इसके जो है Units होते हैं, ठीक है। देखो एल्यूमिनियम का सेवेंटी है, कॉपर का वन ट्वेंटी दिया हुआ है, आयरन का वन नाइन्टी दिया हुआ है। एक तरह से ये राउट मतलब क्या है, ब्रास टाइप, इस तरीके से समझ सकते हो आप, ठीक है। और अगर आप देखें इसमें स्टील का टू हंड्रेड है, तो देखो यंग मॉडुलस स्टील का सबसे ज़्यादा है, कॉपर का फिर कम है और एल्यूमिनियम का सबसे कम है। तो यानी कि ये ज़्यादा इलास्टिक है और ये उससे कम है और ये उससे भी कम है। ये बात आपके समझ में आ रही होगी, ठीक है, बात इतनी। तो इससे ये भी चीज़ पता चलती है कि यहाँ पर क्या है, अपोजिशन ज़्यादा कौन करता है, स्टील ज़्यादा करता है as compare to copper, and copper से भी आ, कम जो है अपोजिशन कौन करता है अपनी चेंज चेंज इन साइज और शेप के लिए, एल्यूमिनियम करता है, ठीक है। तो स्टील क्या है, थोड़ा ज़्यादा रिजिड होगा इन वालों से, ठीक है ना, समझ रहे हो। ये तो चीज़ें आपको पता है सॉलिड्स में भी कोई चीज़ कैसे आप कहते हो कि इंक्रीज हो रही है, क्योंकि आ, कम होगी, ज़्यादा रिजिड होगा तो कम क्यों होगी, क्योंकि उनकी इंटरमोलिकुलर फोर्स क्या होगी, ज़्यादा होगी, समझ रहे हो। तो वो अपने से उस डिस्प्लेस करने क्या होंगे, बहुत ही कम होंगे या होंगे ही नहीं, समझ रहे हो इतनी बात। अगर हम परफेक्टली रिजिड बॉडीज़ की बात करें, ठीक है, तो उनके लिए क्या होगा यंग मॉडुलस, अगर परफेक्टली रिजिड बॉडी है कोई, यंग मतलब वो तो बहुत ही ज़्यादा इलास्टिक है, वो तो चेंज ही नहीं हो रहा अपना, आइडियली अगर हम लेके चलें इसको, ठीक है ना, तो वो तो बहुत ज़्यादा इलास्टिक है। तो मतलब क्या है फिर उसका यंग मॉडुलस क्या होगा, इनफाइनाइट होगा। समझ रहे हो, इतनी बात क्लियर है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए जो मैं छोटी छोटी बातें आपको यहाँ पर बताता चल रहा हूँ, ठीक है, क्लियर है, ये चीज़ समझ में आई। बात करते हैं अब बल्क Modulus of Elasticity की। देखो बल्क मॉडुलस में मैंने आपको बताया था वॉल्यूम की कहानी आएगी इसमें, ठीक है। तो Modulus of Elasticity तो आपको पता ही है क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन में स्ट्रेन है। बल्क की बात आ गई तो यानी कि वॉल्यूमेट्रिक की बात होगी यहाँ पर, ठीक है। तो लिखा भी हुआ है it is defined as the ratio of volumetric stress to the volumetric strain. Books में आपको ये hydraulic stress to the hydraulic strain भी मिल जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि हाइड्रोलिक ही तो होगा ना इसमें। क्यों, देखो जरा, जैसे मान लो ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जब वाटर के अंदर गया तो यहाँ से ये प्रेशर लगेगा इस पर, ठीक है ना, ठीक है, तो ये हाइड्रोलिक ही होता है एक तरह का, ठीक है। तो उसकी जो शेप है ना वो ये हो जाएगी, ठीक है, मतलब पहले इसका जो वॉल्यूम था वो कितना था, वी था, और अब इसका जो वॉल्यूम है वो कितना है, आ, इस वाले का कितना रह जाएगा, अगर मान लो ये वाला पार्ट कितना है हमारा डेल्टा वी है, तो ये अंदर वाला कितना रह जाएगा, वी में से डेल्टा वी माइनस करेंगे, ठीक है। तो बुक्स में इस तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है। ये क्या है हमारा एक तरह का वी डैश क्या हो गया हमारा, न्यू वॉल्यूम हो गया, समझ रहे हो, जिसको मैंने लिखा वी माइनस डेल्टा वी, क्योंकि देखो ना इस पूरे वी में से ये डेल्टा वी अगर मैं माइनस करूंगा तो ये वाला ही बचेगा, तो ये न्यू वॉल्यूम है। तो इसलिए कहीं जगह पे इसको लिखा हुआ है hydraulic stress to the hydraulic strain, या फिर कहीं जगह इस तरीके से भी लिखा हुआ है कि नॉर्मल स्ट्रेस अपॉन में वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। तो नॉर्मल स्ट्रेस क्यों बोला, क्योंकि वॉल्यूमेट्रिक में भी क्या होता है आपके पास, ये देख लो नॉर्मली लग रहा है, जो फोर्स लगती है वो नॉर्मली लगती है, ठीक है ना, इस वजह से नॉर्मल स्ट्रेस में ही आता है वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस भी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्लियर है। अब यहाँ से देखो ज़रा, आपको पता है वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस की अगर हम बात करते हैं तो ये आपके पास फोर्स अपॉन में एरिया और जो आपके पास यहाँ वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन है, ठीक है, इसका जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा आपके पास, change in volume to the original volume. तो चेंज इन वॉल्यूम क्या है हमारे पास, डेल्टा वी है, और ओरिजिनल वॉल्यूम है वी। तो मैं इसको अगर ऐसे लिख भी सकता हूँ एफ बाई ए इंटू में वी अपॉन में डेल्टा वी. क्लियर है इतनी बात, ठीक है। अब देखो इस तरीके से भी लिख सकते हैं इसमें, और साथ में हम यहाँ माइनस जरूर लगाएंगे, इधर माइनस लगेगा, इधर यहाँ भी माइनस लगेगा। माइनस क्यों लगेगा, because negative sign क्या शो कर रहा है कि जो वॉल्यूम है यहाँ पर उसमें क्या हुआ है, डिक्रीज हुआ है। प्रेशर पे हमेशा क्या होगा, वॉल्यूम क्या होगा, डिक्रीज ही होगा, ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो इसलिए ये माइनस का साइन आया, और नहीं तो इसको ऐसे भी समझ सकते हो आप कि जो डेल्टा वी होगा इसमें, वो मैं अगर इस तरीके से लिखूं, जो हमारे पास फाइनल वॉल्यूम है वो कितना है हमारे पास, वी डैश है, और जो आ, पहले था मतलब इनिशियल वॉल्यूम क्या था वो वी था, तो फाइनल माइनस इनिशियल, तो ऑब्वियस ही बात है इसमें वॉल्यूम कम हुआ है, तो यानी कि अब जो है वॉल्यूम वो फोर है और पहले कितना था मान के चलो आप सिक्स था, तो यहाँ से माइनस में नहीं आएगी वैल्यू, तो डेल्टा वी माइनस में आएगा। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो, नहीं तो आप इसको डायरेक्ट ऐसे समझ सकते हो कि ये क्या है, माइनस में है तो मतलब क्या है, डिक्रीज हो रहा है वॉल्यूम का, ठीक है, इसलिए यहाँ पर माइनस लगा है। क्लियर है, इतनी बात समझ में आ रही होगी, ठीक। अब जैसे यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ डिक्रीज इन लेंथ भी होती है, तो आपको यहाँ माइनस नहीं आया था कहीं पर भी, समझ रहे हो। यहाँ क्यों नहीं आया, क्योंकि देखो यहाँ इंक्रीज भी हो सकती है, डिक्रीज भी हो सकती है, दोनों बातें। यहाँ तो क्या है, पर्टिकुलर डिक्रीज ही होगा वॉल्यूम, तो ये माइनस में चलेगा हमेशा। क्लियर है इतनी बात बताओ, ठीक है। अब जैसे ये v माइनस डेल्टा वी मैंने किसकी वैल्यू रखी थी यहाँ पर, v डैश की, v माइनस में डेल्टा वी। तो यहाँ से अगर मैं देखूँ डेल्टा वी की वैल्यू वो क्या आती है, डेल्टा वी इधर प्लस का आ जाएगा और इधर ये v है और ये माइनस में v डैश है, ठीक है। तो ये तो देखो यहाँ पर माइनस नहीं हमें पता चलता, बिकॉज ये क्या कर रहा है, पहले वाले वॉल्यूम में से क्या कर रहा है, बाद वाला वॉल्यूम माइनस कर रहा है, तो ज़्यादा में से थोड़ा माइनस कर रहा है, ठीक है ना, छोटे वाला, तो प्लस में ही आएगी वैल्यू। लेकिन अगर हम इस तरीके से देखें कि फाइनल माइनस इनिशियल करें तो ये हमेशा माइनस में आएगा, क्योंकि फाइनल वाला हमेशा कम ही होगा, ठीक है ना। तो इसलिए ये माइनस लगा है, तो आपको ये चीज़ समझनी है, ठीक है। कोई दिक्कत इसमें, समझ गए, ठीक है। अब इसको ना एक जगह यहाँ पर देखो इस तरीके से भी लिखा हुआ है, जैसे ये एफ बाई ए है ना, एफ बाई ए को प्रेशर लिख दिया, बिकॉज फोर्स अपॉन में एरिया स्ट्रेस भी है और प्रेशर भी है। स्ट्रेस कब है, जब हम इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्स की बात करते हैं, और प्रेशर कब है, जब हम एक्सटर्नल फोर्स की बात करते हैं, यानी कि जो डिफॉर्मिंग फोर्स या अप्लाइड फोर्स की बात करते हैं, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर ये क्या है, अप्लाइड फोर्स है, और अगर हम इसकी देखें जो डिफॉर्मिंग फोर्स है वो कैसे लगेगी इसमें, इस तरीके से लगेगी, सॉरी डिफॉर्मिंग कह रहा हूँ मैं, रिस्टोरिंग फोर्स लगेगी, वो अंदर से इस तरीके से लगेगी, क्योंकि दोबारा से अपना शेप के क्या करेगा, रिगेन करना चाहेगा ना, तो रिस्टोरिंग फोर्स लगती है। और ये दोनों फोर्सेज क्या है, हम बोलते हैं इक्वल होती है, डिफॉर्मिंग और अंदर रिस्टोरिंग वाली, तो फोर्स इक्वल ही है, तो इसमें इसको स्ट्रेस बोलो चाहे इसको प्रेशर बोलो, तो मैंने प्रेशर बोल दिया यहाँ पर, ठीक है, प्रेशर एफ बाई ए को प्रेशर बोल दिया, और साथ में क्या है हमारे पास ये वी अपॉन में डेल्टा वी, और साथ में क्या है माइनस है, ठीक है जी। तो ये बल्क मॉडुलस हम बी से हम इसको लिखते हैं और इस तरीके से हम यहाँ पर लिख सकते हैं इसको प्रेशर की टर्म्स में भी। क्लियर है। तो नेगेटिव साइन क्या शो कर रहा है, वॉल्यूम इज डिक्रीजिंग, डिक्रीज कर रहा है वॉल्यूम, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी चाहिए, माइनस क्या शो कर रहा है, ठीक। ऐसा unit वही होंगे, स्ट्रेस स्ट्रेस क्या आएंगे सिर्फ, ठीक है ना, क्योंकि मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी में सिर्फ स्ट्रेस के Units और डायमेंशन आते हैं, तो Units आपको पता ही है क्या थे, S I units are newton per metre square, because force upon area होता है ना, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और साथ में हम इसमें क्या लिख सकते हैं, और करके न्यूटन मीटर इनवर्स स्क्वायर, ठीक है। और सीजीएस में लिखने तो लिख सकते हो, ठीक है, क्या लिखोगे बताओ, डाइन और सेंटीमीटर इनवर्स स्क्वायर, ठीक है। और एसआई में एक और हो सकते हैं इसके, प्रेशर की अगर हम बात कर रहे हैं, स्ट्रेस और प्रेशर एक ही बात है, तो यहाँ पर पास्कल भी लिख सकते हो आप, ठीक है। तो डायमेंशंस आर वही स्ट्रेस वाले ही होंगे, क्या थे वो हमारे पास, M L minus one T minus two, ये थे, ठीक है, मैंने आपको बताए भी हैं ये पहले, ठीक है, क्लियर है, समझ पा रहे हो। अब आ जाओ मेन कहानी पे, नोट में क्या है, देखो कहता है bulk modulus is involve in solid liquid in gases. देखो अब ऑब्वियस बात है, फ्लूइड में अंदर कहीं पर सॉलिड भी लेके जा सकते हैं हम, ठीक है, या कोई ऑब्जेक्ट है जिसमें लिक्विड है भरा हुआ उसको लेके जा सकते हैं, ठीक है, और गैसेस से भरा हुआ कोई ऑब्जेक्ट भी लेके आ सकते हैं, समझ रहे हो। आप खुद सोचो, सॉलिड में ज़्यादा वॉल्यूम में चेंज होगा या लिक्विड में ज़्यादा होगा या गैसेस में ज़्यादा होगा, बताओ। गैसेस वाले में वॉल्यूम बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ करेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, अगर हम गैस की बात करें तो बहुत दूर दूर होते हैं, ठीक है ना। तो जैसे ही इस पर प्रेशर पड़ेगा तो ये मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे आपस में, और ज़्यादा क्लोज आ जाएंगे गैसेस वाली कहानी में, ठीक है। तो यहाँ वॉल्यूम ज़्यादा इंक्रीज़ करता है, डिक्रीज जो वॉल्यूम है वो ज़्यादा होता है, एक तरह से ये मैं कह रहा हूँ। लिक्विड है, अगर लिक्विड में आपको पता है गैसेस वाले से क्या होते हैं, थोड़े ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो वो कंप्रेस जो हम कहते हैं एक तरह से उसमें कम होगा एज़ कंपेयर टू गैसेस, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि वहाँ पर क्या हो रहा है आपके पास लिक्विड में क्या है, वॉल्यूम लेस डिक्रीज होगा as compare to gases, because इनकी जो जो मॉलिक्यूल्स या एटम्स की हम बात करते हैं वो थोड़े ज़्यादा बाउंड होते हैं एज़ कंपेयर टू गैसेस, ठीक है। सॉलिड्स में क्या होते हैं, बहुत ही ज़्यादा बाउंड होते हैं, ठीक है। तो मतलब उनको कंप्रेस करना, क्योंकि जैसे जैसे फ्लूइड में जाएंगे तो प्रेशर से उसमें जो वॉल्यूम है ना उसका डिक्रीज बहुत कम होगा। तो यानी कि सॉलिड क्या कर रहा है, अपनी चेंज इन साइज़ को अपोजिशन बहुत ज़्यादा करता है, ठीक है ना, because pressure भी उस पर पड़ रहा है तब भी वो बहुत कम चेंज होगा उसका जो वॉल्यूम है as compare to liquid and as compare to gases. तो यानी कि सबसे ज़्यादा जो वॉल्यूम चेंज होता है वो गैस में होता है, फिर लिक्विड में उससे कम होगा और सॉलिड में बिल्कुल कम होगा। तो मैं एक तरह से ऐसे बोल सकता हूँ कि सॉलिड में सबसे कम वॉल्यूम डिक्रीज, लिक्विड में थोड़ा उससे ज़्यादा डिक्रीज और गैसेज में सबसे ज़्यादा डिक्रीज होता है वॉल्यूम, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब मैंने आपको यहाँ बोल दिया कि सॉलिड में अपोजिशन ज़्यादा है अपनी चेंज इन साइज़ को या शेप को करने के लिए, ठीक है ना, क्योंकि उसके इंटरमोलिकुलर जो फोर्सेज हैं एटम्स की वो क्या है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो उसमें वॉल्यूम का डिक्रीज कम होगा। तो इलास्टिसिटी क्या है, अपोजिशन ही करना अपनी चेंज इन साइज शेप को, ठीक है। अब चाहे वह लिक्विड ही हमने भरा हुआ है किसी चीज़ में, ठीक है, जब उसको फ्लूइड से हम बाहर लाएंगे ऑब्जेक्ट को लिक्विड से भरे हुए तो वो अलग बात है कि वो दोबारा से रिगेन कर ले अपनी शेप साइज। लेकिन इलास्टिसिटी जैसे रबड़ और स्टील की हमने बताई थी, ठीक है ना, स्टील में कम चेंज होता है ना, तो वो क्या है, ज़्यादा इलास्टिक है, तो उसका में हमने बात करी कि यंग मॉडुलस ज़्यादा जिसका वो ज़्यादा इलास्टिक। तो ऐसे यहाँ पर जो कम चेंज हो रहा है, ठीक है ना, अपने साइज और शेप में, तो वो क्या है, सॉलिड है। तो यानी कि जो ये बल्क मॉडुलस है वो किस में ज़्यादा होगा, सॉलिड में ज़्यादा होगा as compare to liquid and as compare to gases. तो ये चीज़ लिख रखी है कि bulk modulus for the solids are much larger than for liquids and which are again much larger than gases. यानी कि जिसका बल्क मॉडुलस ज़्यादा, समझ रहे हो, जिसका बल्क मॉडुलस ज़्यादा वो ज़्यादा इलास्टिक, यही मतलब हुआ, समझ। तो सॉलिड्स क्या हैं, ज़्यादा इलास्टिक है क्योंकि इसका बल्क मॉडुलस ज़्यादा रहेगा, समझ पा रहे होंगे बात को, ठीक है। तो यहाँ से एक चीज़ निकलती है हमारे पास क्या, कि अगर हम बल्क मॉडुलस की भी बात करें कि मान लो कोई आइडियल सॉलिड्स हैं, रिजिड बॉडीज़ हैं, ठीक है ना, आइडियल की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, तो उसमें तो बिल्कुल चेंज नहीं होगा, वो जितना मर्जी प्रेशर डालें उस पर, आइडियल की बात कर रहे हैं, तो उसका बल्क मॉडुलस क्या होगा, उसका भी इन्फानाइट होगा। जैसे मैंने यंग मॉडुलस के लिए बात करी थी, अगर आइडियल कोई रिजिड बॉडी है तो उसका यंग मॉडुलस क्या होगा, इन्फानाइट होगा। बल्क मॉडुलस भी क्या होगा, इन्फानाइट होगा, बिकॉज यंग मॉडुलस और बल्क मॉडुलस दोनों क्या कह रहे हैं, जितने ये ज़्यादा होंगे उतने ज़्यादा वो इलास्टिक होंगे। समझ रहे हो, इतनी बात ये चीज़ क्लियर हो रही होगी आपको, ठीक है। अब बात करते हैं इसी के पार्ट में बल्क मॉडुलस के ही क्या है, कंप्रेसिबिलिटी। कंप्रेसिबिलिटी मैंने अभी आपको बताया, अगर मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि सॉलिड लिक्विड गैसेज में बल्क मॉडुलस इन्वॉल्व है, और आप खुद सोचो सॉलिड क्या होता है, कम कंप्रेस होगा, ठीक है, तो बल्क मॉडुलस सॉलिड का ज़्यादा, लेकिन कंप्रेसिबिलिटी इसकी क्या है, कम है। तो यानी कि कंप्रेसिबिलिटी और बल्क मॉडुलस में क्या रिलेशन है, रेसिप्रोकल का।
समझ रहे हो ना, क्योंकि मैंने बोला ना बल्क मॉडुलस सॉलिड का ज़्यादा as compare to liquid and gases से तो बहुत ज़्यादा है। तो मतलब क्या है, सॉलिड का लिक्विड से ज़्यादा, ठीक है, लिक्विड का गैसेस से ज़्यादा बल्क मॉडुलस है। तो कंप्रेसिबिलिटी किस में मैंने बताई थी, गैस वाले में ज़्यादा कंप्रेस हो जाएगा फ्लूइड्स के अंदर, और लिक्विड वाला कोई है पार्ट तो ऑब्जेक्ट है मतलब, तो वो फ्लूइड्स के अंदर क्या होगा, थोड़ा कम कंप्रेस होगा एज कंपेयर टू अगर हम गैस की बात करें। लेकिन अगर सॉलिड है तो वो बहुत ही कम कंप्रेस होगा as compare to liquid, as compare to gases. तो यानी कि बल्क मॉडुलस तो सॉलिड का हमने ज़्यादा बताया और कंप्रेसिबिलिटी उसकी सबसे कम है। तो कंप्रेसिबिलिटी क्या है, रेसिप्रोकल हो गया one by B bulk modulus का। तो यही लिख रखा है the reciprocal of bulk modulus of the material, ठीक है ना, किसी मटेरियल के बल्क मॉडुलस का रेसिप्रोकल वो क्या है, कंप्रेसिबिलिटी है। जिसका बल्क मॉडुलस ज़्यादा वो क्या होंगे, लेस कंप्रेसिबल होंगे, जिसका कम वो ज़्यादा कंप्रेसिबल। अब जैसे हम बात करें सॉलिड का सबसे ज़्यादा बल्क मॉडुलस, ठीक है, तो उसकी कंप्रेसिबिलिटी क्या रहेगी, कम है, ये मैंने आपको वैसे भी बताया। बल्क मॉडुलस गैसेस का क्या है, सबसे कम है, कम, और ये क्या रहेगा फिर, ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो कंप्रेसिबिलिटी मैंने आपको बताई दी थी गैसेस की ज़्यादा है, तो के से हम डिनोट करते हैं इसको कंप्रेसिबिलिटी को, ठीक है। तो ऐसा unit क्या हो जाएंगे इसके, देखो अगर हमें पता है बल्क मॉडुलस के क्या थे हमारे, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर थे, ठीक है, तो वन अपॉन में न्यूटन मीटर इनवर्स स्क्वायर ऐसे आएंगे unit, ठीक है। तो ये जब ऊपर जाएंगे तो न्यूटन माइनस वन हो जाएगा, वन है ना यहाँ, ऊपर जाके माइनस वन, और ये माइनस टू है, ये क्या हो जाएगा, प्लस का टू हो जाएगा, तो newton inverse metre square. And dimensions क्या हो जाएंगी इसकी, देखो जैसे हम देखें इसमें वन अपॉन में बल्क मॉडुलस के क्या थे हमारे पास, M L minus one T minus two थे, ठीक है। तो ये ऊपर जाएगा एम माइनस वन हो गया, एल माइनस वन है तो ऊपर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा, तो मैं यहाँ लिख नहीं रहा, सिंपल ऐसे ही छोड़ रहा हूँ, ठीक है। और टी माइनस टू है तो ऊपर जाके प्लस का टू हो जाएगा, ठीक है। तो वही हमने यहाँ पर डायमेंशन लिख दी, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने वही बात लिखी है कि solids are least compressible whereas gases are most compressible. तो ये बात आपके समझ में आ गई होगी अब कंप्रेसिबिलिटी वाली, ठीक है। बात करते हैं हम shear modulus of elasticity की, ठीक है। देखो shear modulus of elasticity की अगर हम बात करते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, और मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी भी बोलते हैं, है ना, ठीक है। और किससे डिनोट करते हैं इसको, जी से। तो यहाँ पर हमें बात करी थी कि क्या होता है, टेजेंशियल स्ट्रेस होता है, या फिर हम उसको क्या बोलते हैं, शेयरिंग स्ट्रेस बोलते हैं, ठीक है। और स्ट्रेन कौन सा होता है इसमें, शेयरिंग स्ट्रेन होता है, ये हमें पता है, शेप वाला होता है, ठीक है। तो स्ट्रेस अपॉन में स्ट्रेन होता है, तो it is defined as the ratio of shearing stress to the shearing strain. कई बुक्स में आपको यहाँ tangential stress to the shearing strain भी मिलेगा, तो कोई दिक्कत वाली बात ना समझना इसको, ठीक है। ये चीज़ आपको पता ही है, ठीक है। तो इसमें आपको कहानी पता ही है कि अगर हम वो थ्री डी वाली बात करें इस तरीके से, ठीक है, तो इसमें हमने क्या कहा था कि जैसे ये हो गया आपके पास इस तरीके से, ठीक है, इधर भी हमने ऐसे ये क्या हो गया, अगर हमने इसको टेजेंशियली फोर्स लगाई ऐसे ऊपर से तो इसकी शेप ऐसी हो गई, मतलब पहले ये ऐसा था, अब ये कैसा हो गया, ऐसा हो गया ये वाला पार्ट, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ क्या है ये आपको पता है, यहाँ पर किसका चेंज होता है, एंगल का चेंज होता है। ये वाला हम थीटा लिखते हैं, ये डेल्टा एक्स की डिस्प्लेसमेंट होती है और ये लेंथ एल है, ठीक है, जिसको हम आ, दो तरीके से किया था हमने, अगर आपको याद हो शेयरिंग स्ट्रेन नॉर्मल किया था कि displacement to the normal distance, तो वो एल था, और अगर थीटा के रिस्पेक्ट में करते थे तो हम क्या कहते थे, टेन थीटा परपेंडिकुलर, थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर डेल्टा एक्स बाय, और जो ये बचता था बेस, ये एल होता था परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, तो वो इस तरीके से करते थे। वो देख लेना कैसे किया था मैंने, ठीक है। मेन बात क्या है कि शेयरिंग स्ट्रेस तो हमें पता है फोर्स अपॉन में क्या होता है, एरिया ही होता है, और ये टेंजेंशियल फोर्स होती है, ठीक है। शेयरिंग स्ट्रेन में हमें पता है थीटा से हम इसको लिखते थे because tan theta theta के लिए इक्वल होता था स्मॉल एंगल्स के लिए। ये सब बातें मैंने आपको बताई हुई है। मेन बात पे चलते हैं, शेयरिंग स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, डेल्टा एक्स बाई में एल होता है। तो यहाँ से अगर हम देखें इसमें एफ बाई ए और ये एल ऊपर चला जाएगा और ये डेल्टा एक्स, ठीक है। तो ये हमारे पास shear modulus of elasticity का फॉर्मूला बन गया, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है, सिंपल फॉर्मूला ही रखा है, ठीक। नोट में चलते हैं, मेन बात क्या है यहाँ पर, कहता है shear modulus is involve in solids only. Obvious ही बात है, देखो shear मॉडुलस क्या कर रहा है, शेप चेंज कर रहा है, ठीक है, तो वो सॉलिड्स में ही हो सकता है, ठीक है। अब लिक्विड है, लिक अब आप कहोगे नहीं उसमें भी हो सकता है, वो बात सही है, ठीक है। अब देखो नॉर्मली एक लिक्विड यहाँ ठहरा हुआ पड़ा हुआ है, ठीक है। अब मैं इसमें यहाँ पर टेंजेंशियली फोर्स लगाऊँ इस तरीके से, तो इसमें कुछ आएगी, चेंज आएगा, कुछ भी नहीं होगा, देख लेना लिक्विड में करके, गैसेज में भी कुछ नहीं होता। तो सॉलिड में ही होता है कि आपने इस तरीके से टेंजेंशियल जो है फोर्स, ठीक है, समझ रहे हो ना इस बात को। तो ये क्या है हमारे पास, इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी शेप में चेंज हुआ, ठीक है। लिक्विड में ऐसा नहीं होता, गैसेज वाले में भी ऐसा नहीं होगा, तो सॉलिड्स में होता है सिंपल, ठीक है। दूसरा मेन पॉइंट, जो shear मॉडुलस होता है वो लेस देन होता है यंग मॉडुलस से, ठीक है। हमेशा shear मॉडुलस क्या होगा, लेस होगा यंग मॉडुलस से। जनरली जो सॉलिड्स होती हैं उनमें क्या होता है, हम आपके पास वन बाई थर्ड होता है ये यंग मॉडुलस के, ठीक है। तो इसलिए लिख रखा है यहाँ पर जी इज इक्वल टू में वाई अपॉन में three, one third of Young modulus, ठीक है। तो shear मॉडुलस क्या रहता है हमारा, लेस रहता है यंग मॉडुलस से, और मोस्ट ऑफ द सॉलिड्स में क्या रहता है वो one third of the Young modulus, Y by three रहता है, ठीक है। और इसके देखो ये तो पता ही है आपको एस आई Units क्या होंगे, वही सेम जो हमने पहले किए हैं, ठीक है। जो बल्क मॉडुलस के थे, यंग मॉडुलस के थे, वही इसके एस आई unit होंगे, बिकॉज स्ट्रेस की कहानी चलती है, ठीक है। तो एस आई unit इसमें वही चलेंगे, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या मीटर इनवर्स स्क्वायर, ठीक है। और जो इसके डायमेंशंस रहेंगे वो भी स्ट्रेस वाले ही रहेंगे, ठीक है। तो वो क्या है आपके पास, M L minus one T minus two, ठीक है, यही वाले चलेंगे, ठीक है, क्लियर है, समझ लो जो स्ट्रेस के थे वही चलते हैं, आपको पता है Modulus of Elasticity में, ठीक है। तो ये था आपके पास modulus of elasticity and types of modulus of elasticity वाला टॉपिक, ठीक है। कर लोगे इसको अच्छे से, ओके जी, थैंक यू।